तो दोस्तों, भारत के इतिहास में पहली बार पानी से बनी ट्रेन चलेगी, वो भी 2023 में। हमने इलेक्ट्रिसिटी और कोल से चलने वाली ट्रेनें तो भारत में देखी है, पर अब ये ट्रेन hydrogen fuel पे चलेगी। तो दोस्तों करंटली इस ट्रेन की manufacturing की जा रही है और इसका जो ट्रायल रन है वो 2023 में किया जाएगा और जब इसका ट्रायल रन सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा तब इसकी प्रोडक्शन लार्ज स्केल में की जाएगी और ये पब्लिक के लिए अवेलेबल हो जाएगी, वो भी 2023 के एंड तक। भारतीय रेलवे आज काफी सारे नए प्रोजेक्ट्स पर काम कर रही है, वो अपने ट्रेनों की स्पीड बढ़ाना चाहती है, इसके लिए उन्होंने वंदे भारत और bullet train जैसे प्रोजेक्ट्स को भी लॉन्च किया है। पर hydrogen fuel से चलने वाली ट्रेनें तो एक काफी इनोवेटिव कॉन्सेप्ट है भारतीय रेलवे के लिए भी। ऐसे तो भारत ऐसा पहला देश नहीं है जो ये hydrogen fuel से चलने वाली ट्रेन को बना रहा है। दरअसल जर्मनी ने एक साल पहले hydrogen fuel से चलने वाली ट्रेन को बनाकर डेवलप कर लिया है। ये ट्रेन को मैन्युफैक्चर किया था एल्स्टॉम कंपनी ने, लेकिन जो भारत में hydrogen fuel से चलने वाली ट्रेनें बनेगी वो पूरी तरीके से मेड इन इंडिया होगी और ये काफी ज्यादा फायदेमंद है भारत के लिए। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे। जैसे कि हम सब जानते हैं कि भारत की high speed train Vande Bharat express कितनी ज्यादा सक्सेसफुल हुई है और ये पूरी तरीके से मेड इन इंडिया है। दरअसल स्पीड के साथ साथ जो चीज इस ट्रेन को सबसे ज्यादा खास बनाती है वो है इसकी कॉस्ट। वंदे भारत की कॉस्ट 40% चीपर है यूरोपियन ट्रेन्स के कंपेयर में, और अब ये जो भारत की हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन है इसकी भी कॉस्ट काफी ज्यादा कम है इन जर्मन ट्रेनों से। चलिए अब बात करते हैं कि हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों को भारत में आखिर क्यों आना चाहिए। दरअसल अभी की जो हमारी ट्रेन है उनका जो डीजल कॉस्ट है वो 2 करोड़ से भी ज्यादा का है एनुअली। तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि अगर हम इन डीजल ट्रेनों को हमारी hydrogen fuel से चलने वाली ट्रेनों से रिप्लेस कर देते तो हम 2 करोड़ से भी ज्यादा हर साल पैसा बचा पाएंगे सिर्फ एक ट्रेन के ऊपर। साथ ही साथ मैं आपको ये जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में भारतीय रेलवे ने 70 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट किए मेधा सर्विस लिमिटेड पर, ताकि वो इन डीजल ट्रेनों को रिप्लेस कर पाए हमारी hydrogen fuel वाली ट्रेनों से। रेलवे अपने जितने भी टूरिस्ट वाली प्लेस है वहां पर जो भी लोकोमोटिव्स है उनको रिप्लेस कर देगी इन हाइड्रोजन ट्रेनों से, क्योंकि जैसा कि हम देख पा रहे हैं इसके काफी सारे फायदे, ना सिर्फ कॉस्ट और स्पीड बल्कि ये एनवायरमेंट फ्रेंडली भी है काफी ज्यादा। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो भारत की पहली डीएमयू ट्रेन है यानी कि हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन है, इसका जो ट्रायल रन होगा वो 2023 में किया जाएगा और ये रेलवे के सोनीपत जींद वाले सेक्शन में किया जाएगा। इस सेक्शन की जो लेंथ है वो 89 किलोमीटर्स की है, यानी कि यहाँ पर जो डीएमयू ट्रेन्स है उन्हें, उन्हें यहाँ पर दौड़ाया जाएगा और फिर उसकी टेस्टिंग की जाएगी। तो दोस्तों अगर भारत इस प्रोजेक्ट को सक्सेसफुली बनाकर तैयार कर लेता है तो फ्यूचर में ना सिर्फ हम इन डीएमयू ट्रेन्स को पूरे भारत में बिछाएंगे बल्कि इन्हें दूसरी कंट्रियों में भी मैन्युफैक्चर करके सेल करेंगे, क्योंकि हाल फिलहाल में हम वंदे भारत एक्सप्रेस के साथ भी ऐसा ही कर रहे हैं, क्योंकि वो भारत में इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल हुई है कि हमें दूसरी कंट्रियों से उसका काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर आ रहा है और ये भारतीय रेलवे और भारतीय इकोनॉमी के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। तो दोस्तों भारत की इस पहली hydrogen fuel train के ऊपर आपकी क्या राय मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मैं इस चैनल पे भारत की ऐसी अपडेट लाते रहता हूँ। जय हिंद।